हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है हमारे पास, है ना। अभी अभी हाल ही हमने एक चैप्टर कंप्लीट करा है Numerical method में, पेपर एट जो है सेमेस्टर फोर का पेपर एट Numerical methods में एक चैप्टर कंप्लीट करा है, numerical solution of algebraic and transcendental equation. Chapter का नाम ये था, solution of algebraic and transcendental equation. इस चैप्टर में हमने कुछ मेथड्स पढ़े, बाइसेक्शन मेथड, फिर regula falsi method, secant method, Newton Raphson method. आपको याद होगा कि भाई इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा कि f x equal to zero कोई एक इक्वेशन होता था। इस इक्वेशन, ये इक्वेशन अलजेब्रिक या ट्रांसजेंडल कुछ भी हो सकता है। इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमारे पास तीन चार मेथड्स थे जो सिलेबस में आपको पढ़ने हैं, तो वो तीन चार मेथड्स है। पहला था बाइसेक्शन मेथड। बाइसेक्शन मेथड में क्या करते थे कि हम दो पॉइंट ढूंढते थे, दो रियल नंबर ढूंढते थे ए और बी, जिस पर फंक्शन का साइन अपोजिट हो, कि ए पे अगर पॉजिटिव है फंक्शन का साइन तो बी पे नेगेटिव, या ए पे पॉजिटिव इस पे नेगेटिव, या इस पे नेगेटिव, इस मतलब अपोजिट होना चाहिए। तो इस केस में बाइसेक्शन मेथड कहता था कि इस दोनों के बीच रूट मिलेगा, उसको ढूंढिए बाइसेक्ट कर करके। ठीक इसी तरीके से हमने रेगुलर फॉल्सी में भी देखा था कि दो पॉइंट ऐसे लेने हैं जिसपे फंक्शन का साइन अपोजिट हो, रेस्ट्रिक्शन सही है कि दो वही पॉइंट दो पॉइंट ले सकते हैं जिसमें फंक्शन का साइन अपोजिट हो। बाइसेक्शन में भी रेस्ट्रिक्शन था कि दो पॉइंट लेना था जिसपे अपोजिट होना चाहिए था साइन। रेगुलर फॉल्सी में भी वो रिस्ट्रिक्शन था कि दो पॉइंट्स लेने थे। और तीसरा पढ़ा हमने सेकेंड मेथड। सेकेंड मेथड में कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं था कि आप दो पॉइंट कुछ भी ले सकते हैं, बस ध्यान रहे कि वो दो पॉइंट्स किस तरीके से होने चाहिए थे, मतलब नियर अबाउट, मतलब ऐसे आपस में एक दूसरे के नियर हो, कोई भी जरूरी नहीं है। कोई दो इनिशियल पॉइंट जिसे कहते थे, इनिशियल पॉइंट जिसमें फंक्शन का साइन सेम हो सकता है, अपोजिट भी हो सकता है, कुछ भी वो फंक्शन काम करता था। तो सेकंड मेथड में भी आपने देखा। फिर हमने न्यूटन रैप्सन मेथड देखा। न्यूटन रैप्सन मेथड में सिर्फ आपको एक अप्रॉक्सीमेट रूट चूज करने की आवश्यकता थी, एक्स not, सिर्फ एक पॉइंट चूज कीजिए जो रूट के अप्रॉक्स है। कैसे चूज करना था सारा क्लासेस में बताया गया था। और उसके बाद इसके मदद से हम फॉर्मूला लगा करके फॉर्मूला डेरिवाइव डिराइव भी हमने करा था। अब आपने एक चीज देखा था कि जिस जिस फॉर्मूले के जितने तरीके से डेरिवेशंस थे, एक एक फॉर्मूले को दो दो तीन तीन तरीके से डिराइव जो था सब हमने करवाया है क्लासेस में। तो उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। अब आप लोगों से क्वेश्चन ये है कि भाई अगर आपके पास एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ये है कि find the real root of the equation by numerical method. अब Numerical method में कोई भी मेथड अप्लाई कीजिए और क्वेश्चन ये है कि x cube minus x minus one equal to zero. तो इस इक्वेशन के रियल रूट को फाइंड करने के लिए आप कौन सा मेथड यूज करेंगे? Bisection method, Newton Raphson method, regula falsi method या सेकेंड मेथड। आपके लिए बेस्ट मेथड कौन सा है, आपको ज्यादा बेहतर तरीके से कौन सा समझ में आया है? तो दो पैरामीटर्स आप क्लियर कीजिए कि आपको ज्यादा मजा किस में आया। आप अगर क्वेश्चन दे दिया कि इसको सॉल्व कीजिए न्यूमेरिकली, तो आप किससे सॉल्व करेंगे? मुझे इस वीडियोस के कमेंट बॉक्स में चाहिए और सभी स्टूडेंट को कमेंट करना है कि आप किससे सॉल्व करेंगे, है ना। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, कल से हम लोग नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, इसके बाद का चैप्टर। तो उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से इसको समझे होंगे और इस मेथड को नाम को जरूर बताइएगा, तभी मुझे तो पता चले कि हम किसको ज़्यादा बेहतर समझा पाए हैं।
ठीक है। चलिए मिलते हैं नए चैप्टर्स के साथ नए क्लासेस में। और भाई जो लोग क्लास ज्वाइन नहीं किए हैं वो लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए dhanbad maths academy, बहुत अच्छे से लाइव क्लासेस चल रहा है और टाइम टू टाइम हम लोग कोर्स कंप्लीट करवाएंगे इस बार, बहुत अच्छे तरीके से पहले कंप्लीट करवाएंगे इस बार, है ना। चलिए तो ज्वाइन कर सकते हैं, हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए dhanbad maths academy. अभी कोर्सेज पर ऑफर्स वगैरह भी हैं, तो मिनिमम फी में आप कंप्लीट कर सकते हैं तीनों पेपर के कोर्सेज, है ना। सिर्फ वन थाउजेंड पे कीजिए ऐप में जाकर और तीनों पेपर पढ़ सकते हैं आप। चलिए मिलते हैं हम लोग क्लासेस में।